तो कोई एक अपनी चीज जो आपको बहुत जादा फेवरेंट आपकी हो प्रसांथ और सबनम की वीडियोज हो रही हैं सोशल मीडिया पर तेजी से वारल और फैंस भी इनकी जोड़ी को करते हैं बहुत जादा पसंद वही प्रसांथ और सबनम ने क्यों कर लिए चुपचाप शादी इनकी शादी का असली सच आया सामने तो आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही जादा इंटरस्टिंग आज आपको बताएंगे सबनम और प्रशांथ की प्यारी सी लव स्टोरी और साथ ही आपको बताएंगे इनकी साधी का असली सच वैसे आप इन दोनों की जोड़ी को कितना पसंद करते हैं कमेंट वाक्स भी जरूर बताना तो वीडियो बहुत ही जादा इंटरस्टिंग होने वाला है हेलो एफिवन कैसे हैं आप लोग तो आएए वीडियो को करते हैं स्टार्ट वैलेंटाइन्स डेयार है जनाब क्या घित देंगे चो आप चाहें आप से आपको मांग लू तो तो पहले बात कर लेते हैं सबनम की सबनम का फूल नेम सबनम लायक है सबनम अपनी कमाल की परसनलिटी और क्यूट इसमाल से लाको दिलों पर आज करती है 27 सितंबर को कॉल काता में एक बहुत ज़ादा प्यारी बच्ची का जन्म हुआ जो सोशल मेडिया पर सबनम लायक की नाम से फेमस है वही अगर बात करें इनके एजुकेशन और कॉलिफिकेशन की तो स्टार्टिंग की पड़ा इन्होंने कॉल काता से ही कम्टीट की है और यह अपने ग्रेजुएशन कॉल काता से ही कम्टीट कर रही है सबनम की फैमिली बहुत ही ज़ादा सपोर्टिंग है इनकी फैमिली में इनके मम्मी पापा है तुम मेरे अलावा और कितने लोगों से बात करते हो तो आप बात कर लेते हैं सबनम के स्टार्टिंग से करियर के बारे में इन्होंने अपने करियर की सुरुआ टिक टॉक से की थी लोग इनकी क्यूटनेस को बहुत जादा पसंद करते थे और कमी समय में इनकी अच्छी खासी फैन फॉलाइंग हो चुकी थी लेकिन अप प्रिशान्त की वज़े से समनम को लोग बहुत जादा पसंद करने लगे और समनम की भी सारे वीडियोस वारल होने लगी वैसे आपको समनम कैसी लगती है कमेंड बॉक्स में जरूर पताना प्रशान्द और सबनम कब और कैसे मिले और इनके प्यार की कहानी क्या है जानने के लिए वीडियो को एंट तक जरूर देखना अगर बात करें प्रशान्द की तो प्रशान्द आजपूर्ट को कौन नहीं जानता जिनकी सोशल मेडिया पर मिलियन्स में फैंस हैं और इनकी वीडियोस भी काफी तीजी से वारल होती हैं सबनम और प्रशान्द एक दूसे को इस्टाग्राम पर फॉलो करते थे और वही पर इन दोनों की पहली बार बात हुई वही इनकी दोस्ती हुई और ये दोनों बाते करने लगे और इसके बाद प्रशान्द अपने अलबम सौंग के लिए कॉलकात आये थे वही पर प्रशान्द और सबनम पहली वार मिले और इसके बाद इन दोनों ने एक साथ कई सारी वीडियोस बनाई फैंस देन की जोड़ इसे वारल होने लगी वही फैंस को डाउट हुआ कि सबनम और प्रशान्द रिलेशन्शिप में हैं लेकिन जब भी प्रशान्द से पूछा गया तो प्रशान्द ने कहा कि सबनम उनकी एक अच्छी दोस्त है और इससे जादा कुछ नहीं पर वो आपने कहावा तो सुनी ह होगी कि प्यार चिपाय नहीं चिपता इसके बाद फाइनली प्रशान्द ने अपने प्यार का रिवील सबके सामने कर दिया अगर बात करें इनकी शादी की तो इनकी शादी अभी नहीं हुई है पर जल्दी दोनों शादी के बंदन में बनने वाले हैं वैसे आपको इनकी जोड़ी कैसी लगती है कमेंट वोक्स में जरूर बताना तुम मुझे बहुत पसंद हो I love you तो अब बात कर लेते हैं प्रिशान्द और सबनम की सोशल मीडिया पॉफ फेम के वारे में तो सबनम के इस्टाग्राम पर 1.7 मिलियन और प्रिशान्द के 1.4 मिलियन और प्रिशान्द के यूट्यूब पर 85 लाग सस्क्राइबर और दूसरे चैनल पर 30 लाग सस्क्राइबर कमट्रीट हो चुके हैं दोनों की एक साथ वीडियो और ब्लोग आते ही रहते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो सब नौमा प्रिशान की जोड़ी आपको कैसी लगती है वीडियो को लाग सस्क्राइब शेयर और कमेंट करके जरूर बताना और ऐसी ही इंटरस्टेंग और नए नए स्टोरी चानने के लिए मेरे चैल को सस्काइब करना बिल्कुल न भूले एंड नेक्स स्टोरी आप किस कपल पर चाते हैं कमेंट वाक्स में जरूर बताना अपने सर्जिस्शन जरूर देना मैं सब के कमेंट्स को रीड करती हूँ थैंक्यू गाइस शादी तो सब की होती है मगर जिससे प्यार करते हूँ उससे शादी हो जाया न तो जिन्देगी और भी ज़्यादा हसीन हो जाती है